Welcome to Gk exam. Gk exam में स्वागत है दोस्तों। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे राजस्थान हाईकोर्ट के राजस्थान सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न संग्रह के बारे में। ठीक है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा एक नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्रता सेनानी प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली थी शाहपुरा, भीलवाड़ा, बीकानेर या फिर जैसलमेर। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? कमेंट कीजिए, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए दोस्तों, और वीडियो के लास्ट में बताना आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना दोस्तों। स्वतंत्रता सेनानी प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली थी कहाँ पे थी? शाहपुरा, भीलवाड़ा, बीकानेर, जैसलमेर। क्या राइट आंसर रहेगा इसका? शाहपुरा। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, अक्षय तृतीया किस महीने में मनाई जाती है जो अबुझ सावा के रूप में प्रसिद्ध है? चैत्र, भादो, सावन या फिर बैसाख। क्या राइट आंसर रहेगा? अक्षय तृतीया किस महीने में मनाई जाती है जो अबूझ सावा के रूप में प्रसिद्ध है? कौन सा महीना है दोस्तों? राइट आंसर क्या रहेगा दो नंबर क्वेश्चन का? बहुत बढ़िया, एकदम सही है, बहुत बढ़िया। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? वैशाख के महीने में। क्वेश्चन नंबर दो का चार नंबर ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, नूपुर आभूषण है, हाथ का है, पैर का, कलाई का या फिर गले का? कौन सा है? जल्दी से कमेंट कीजिए, नूपुर आभूषण किसका है? माफ़ी चाहूँगा दोस्तों, आज मैं थोड़ा आपको डिटेल से नहीं करा पाऊँगा, आज थोड़ा मैं ज़्यादा व्यस्त था इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल आपके लिए टाइप नहीं कर पाया, पर कल सुबह जो वीडियो रहेगा इसमें आपको डिटेल से मिलेगा, कल शाम वाला भी डिटेल से मिलेगा। नूपुर आभूषण है किसका है दोस्तों? राइट आंसर क्या रहेगा? पैर का। क्वेश्चन नंबर तीन का दो नंबर ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, नागरचोल बोली बोली जाती है कहाँ पे? जोधपुर में, बीकानेर में, टोंक में या फिर बांसवाड़ा में। नागरचोल बोली कहाँ पे बोली जाती है दोस्तों? चार ऑप्शन है, जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया, एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? टोंक में बोली जाती है। तीन नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चार एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य शेखावटी क्षेत्र का नहीं है? गिंदड़, चंग, डप या इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? कौन सा नृत्य है जो शेखावटी क्षेत्र का नहीं है? जल्दी से कमेंट कीजिए, कौन सा नृत्य दोस्तों? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। चार नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा, यानी सारे नृत्य जो है वो शेखावटी क्षेत्र के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से वाद्य यंत्र रहित कौन सा नृत्य है? वालर, लूर, हाथीमना या गैर नृत्य। ऐसा कौन सा नृत्य है जिसमें वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता? कौन सा नृत्य है दोस्तों? जल्दी से कमेंट कीजिए। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है लाइक जरूर करना, लाइक करना मत भूलना, लाइक जरूर करना। और जैसे वीडियो खत्म हो तो आप दोस्तों इसको शेयर कर देना। जो दोस्त नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पे क्लिक करें ताकि जैसी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको मिल जाए।
कौन सा नृत्य है दोस्तों जिसमें वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता? राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह का? वालर। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर सात, बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? श्री राम नारायण चौधरी जी ने, मोतीलाल तेजावत जी ने, गोविंद गुरु जी ने या फिर माणिक्यलाल वर्मा जी ने? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों इस वीडियो की आपको ये पीडीएफ फाइल चाहिए, मैं डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप चार का लिंक दे रहा हूँ, आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको ये पीडीएफ फाइल कल तक मिल जाएगी। जिन्होंने एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर ग्रुप ज्वाइन कर रखा वो ज्वाइन ना करें। कुछ बंदों ने कर रखा है तो प्लीज़ वो आप सोच रहे हो कि अलग अलग पीडीएफ फाइल आती सभी में, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, सब में सेम फाइल रहती है। बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? श्री राम नारायण चौधरी ने। एक नंबर ऑप्शन एक क्वेश्चन में एकदम राइट रहेगा। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा 1070 किलोमीटर है। इस सीमा के सबसे नज़दीक राजस्थान का कौन सा शहर लगता है? जयपुर, जोधपुर, बीकानेर या फिर गंगानगर? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ का? राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा 1070 किलोमीटर है, इस सीमा के सबसे नज़दीक राजस्थान का कौन सा शहर है? बहुत बढ़िया, एकदम सही है, आपका भी सही है, आपका भी सही है, गंगानगर। चार नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर आठ का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रतापगढ़ एवं बांसवाड़ा के मध्य भूभाग को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? छप्पन की पहाड़ियाँ, छप्पन का मैदान, गिरवा या फिर गोड़वाड़? जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों, बताना लास्ट में कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। कोई सुझाव हो तो आप कमेंट जरूर करना, कोई क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लिखा लग रहा है कमेंट कर देना दोस्तों, मैं उसको वेरीफाई करूँगा। अगर गलत होता है तो मैं आपको अगले वाले वीडियो में वो वेरीफाई करके बता दूंगा। प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा के मध्य भूभाग को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? छप्पन का मैदान। दो नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर नाइन का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित लोक देवताओं को उनके उपनाम के साथ सुमेलित कीजिए। एक साइड लोक देवताओं के नाम है और दूसरी साइड उनके उपनाम है। बाबूजी प्लेग, रामदेव जी रुणिचारा धनी, गोगा जी जिंदा पीर और तेजा जी है काला और बाबा के बाला के देवता। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? जल्दी से देख लीजिए, चार ऑप्शन आपके सामने, राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया, एकदम सही है, एकदम सही। जी हाँ दोस्तों, इसका एक नंबर ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, यानी बापूजी है उनको प्लेग के नाम से, रामदेव जी को रुणिचारा धनी के नाम से, गोगा जी को जिंदा पीर के नाम से और तेजा जी को काला और बाला के देवता। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राजस्थान के एकमात्र ऐसे लोक देवता जिनकी मूर्ति न होकर काष्ठ का एक तोरण होता है, मामादेव, भूरिया बाबा, मल्लीनाथ जी या फिर देवनारायण जी। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों?
कौन से ऐसे लोक देवता जिनकी मूर्ति न होकर काष्ठ का एक तोरण है? राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? मामा देव। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। जैन एवं भीलों की श्रद्धा के केंद्र केसरियानाथ जी का मेला लगता है, कहाँ लगता है? धुलेव, उदयपुर, एकलंगजी या फिर बेणेश्वर? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? जल्दी से कमेंट कीजिए। जैन एवं भीलों की श्रद्धा के केंद्र केसरियानाथ जी का मेला कहाँ पे लगता है? धुलेव, उदयपुर, एकलिंगजी या फिर बेणेश्वर? बहुत बढ़िया, एकदम सही है। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? धुलेव में। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। चैत्र माह में अंतिम नवरात्रा के रूप में कौन सा त्योहार मनाया जाता है? शीतलाष्टमी, गणगौर, रामनवमी या फिर घुड़ला? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों बताइए। चैत्र माह में अंतिम नवरात्रा के रूप में कौन सा त्योहार मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों कमेंट कीजिए। एकदम सही है। तो दोस्तों राइट आंसर रहेगा रामनवमी। क्वेश्चन नंबर तेरह का तीन नंबर ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। निम्न में से असंगत बताइए। एक साइड आभूषण रहेंगे, एक साइड मानव अंग, यानी ये जो साइड है ये आभूषण है और ये मानव अंग रहेंगे। तो दोस्तों बताइए, सुरमा है सिर पर, चूड़ियाँ हैं कलाई, पायजेब है पैर में और झुमका है वो नाक में। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह का? बहुत बढ़िया दोस्तों, क्या राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर चौदह का? कौन सा जो है असंगत है? झुमका है जो नाक में पहना जाता है, ये गलत है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का चार नंबर ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। दोस्तों आप बताना, कमेंट करना झुमका कहाँ पहना जाता है। एकदम इजी है, कमेंट करना, सभी की सभी कमेंट कीजिए, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया, एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह करते हैं दोस्तों। अग्नि नृत्य का उद्गम कतरियासर बीकानेर है, यह किस संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? विश्नोई, जसनाथी, कबीरपंथी या फिर निरंजनी? बताइए दोस्तों। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या रहेगा? जसनाथी संप्रदाय। दो नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। दोस्तों बता देता हूँ आपको Books खरीदनी है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ W W dot books art dot com, वहाँ से जाके आप Books खरीद सकते हैं। राजस्थान पुलिस, पटवार, जिस भी चीज़, S S C, bank, P O, जो भी आप तैयारी कर रहे हो सभी की बुक मिल जाएगी। दो सौ रुपये से ऊपर की आप बुक परचेज करोगे, ऑनलाइन पेमेंट करोगे तो आपको डिलीवरी चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा। कोई समस्या आती है व्हाट्सएप चैट का ऑप्शन है, हालांकि कोई समस्या आपको नहीं आएगी वहाँ पे। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सोलह करते हैं।
निम्न में से कौन सा नृत्य कालबेलियों द्वारा भीख मांगते हुए किया जाता है? शंकरिया, पणिहारी, इंडोनी या फिर बागड़िया? क्या राइट आंसर है दोस्तों बताइए। क्वेश्चन नंबर के अंदर सोलह के अंदर क्या राइट आंसर है? कौन सा नृत्य है जो कालबेलियों द्वारा भीख मांगते हुए किया जाता है? शंकरिया, पणिहारी, इंडोनी या बागड़िया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बागड़िया। चार नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सोलह का एकदम राइट रहेगा। जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, राजस्थान की सबसे अधिक अंतर्राज्यीय सीमा मध्य प्रदेश से लगती है, सोलह सौ किलोमीटर। इस संदर्भ में सबसे कम सीमा लगती है वो किस राज्य से लगती है? पंजाब, उत्तर प्रदेश, गुजरात या हरियाणा? जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों, कौन से राज्य से सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा लगती है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब से। एक नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सत्रह का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, राजस्थान के किस भौतिक विभाग में जनसंख्या घनत्व अधिक है? उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय भाग, मध्यवर्ती अरावली पर्वतीय प्रदेश, पूर्वी मैदानी भाग या फिर दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग। राइट आंसर क्या रहेगा क्वेश्चन नंबर अठारह का एकदम बढ़िया है। तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों उसका? पूर्वी मैदानी भाग। तीन नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर अठारह का एकदम राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ऊंट को खा ऊंट खो जाए तो टोपली उतार लिए, लोकोक्ति का तात्पर्य है क्या तात्पर्य दोस्तों? विचित्र बात का होना, किसी काम का कारण बिगड़ जाना, अयोग्य व्यक्ति को आवश्यकता से अधिक धन की प्राप्ति होना या फिर बड़े नुकसान के एवज में छोटी सी वस्तु की जमानत देना। ऊंट खो जाए तो टोपली उतार लीजिए। राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बड़े नुकसान के एवज में छोटी सी वस्तु की जमानत देना। चार नंबर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर उन्नीस का एकदम राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस, गुड़ देता मरे बिना झेर क्यों देणु, उक्त कहावत का तात्पर्य है। यदि मीठे वचन से काम निकलता हो तो कठोर वचन क्यों बोला जाए? कुटिल व्यक्ति मीठे वचन बोलकर अपना स्वार्थ सिद्ध करता है, या झरबेरी पर गुड़ के समान मीठे फल लगते हैं और मक्खियां हैं जो गुड़ पर ही बैठती है। राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए। गुड़ देता मरे बिन झेर क्यों देणु, क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर क्या रहेगा? यदि मीठा वचन से काम निकलता हो तो कठोर वचन क्यों बोला जाए। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। जल्दी से बताइए दोस्तों बीस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। माफ़ी चाह रहा हूँ दोस्तों, आज आपको मैं डिटेल से नहीं करा पाया, समय की समस्या हो गई थी, कल आपको डिटेल से कराऊंगा। जो दोस्त नए हैं सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आ रहा है दोस्तों लाइक करना ना भूलें, लाइक तो ज़रूर करें दोस्तों। और जैसे अब अब वीडियो ख़त्म हो रहा है आप शेयर भी कर देना, कोई समस्या हो, कोई क्वेश्चन गलत हो, कोई सुझाव हो कमेंट जरूर करना। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।